जैसे थंडरबोल्ट रॉस के एक्टर विलियम हर्ट की डेथ के बाद marvel ने उनकी जगह एक नए एक्टर हैरिसन फोर्ड को कास्ट कर लिया थंडरबोल्ट रॉस के रोल के लिए। इसी तरह से marvel ने kang के एक्टर को रिकास्ट क्यों नहीं किया भाई? kang जो है वो तो थंडरबोल्ट रॉस से कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है और marvel में बहुत सारी रिकास्टिंग्स हुई है, बट kang एक बार marvel से हटा तो फिर हट के क्यों रह गया? marvel ने उसकी जगह एक नए एक्टर को रिकास्ट क्यों नहीं किया? एंड इसका अपकमिंग फ्यूचर क्या है? secret wars and doomsday में क्या kang की कहानी फिनिश होती हुई दिखेगी या नहीं, ये सब आज आपको क्लियर हो जाएगा। बेसिकली आज kang का चैप्टर एकदम क्लोज कर देते हैं। सो भाई सबसे पहले तो आपको बता दूं कि अभी दो तीन दिन पहले एक नई रिपोर्ट आ गई है जिसके अकॉर्डिंग ये पता चल गया कि marvel kang के एक्टर जोनाथन मेजर्स को वैसे भी फायर करने ही वाला था, चाहे वो अरेस्ट होते, चाहे उन पर चार्जेस लगते या ना लगते, भाई वो फायर तो होने ही वाले थे। इसका रीजन ये था कि marvel को जोनाथन मेजर्स ने जो kang का पोर्ट्रेयल किया था उस पर बिलीफ नहीं था, उस पर यकीन नहीं था, तो अल्टीमेटली marvel उन्हें फायर करने वाला था और जिस टाइम फायर किया उसी टाइम चार्जेस लग गए, तो marvel को भी लाइक एक बहाना मिल गया। सो देखो kang जो है वो कॉमिक्स का एक मेजर सुपर विलन है, डेफिनेटली है। अब उसका जो डेब्यू हुआ था वो Ant-Man क्वांटम मेनिया में हुआ था। marvel को उससे बहुत ज्यादा उम्मीदें भी थी कि क्वांटम मेनिया आने के टाइम पर marvel एक बहुत ही सुस्त फेज में चल रहा था। उस टाइम फैंस वगैरह marvel की मूवीज को लेकर बिल्कुल एक्साइटेड नहीं होते थे। क्वांटम मेनिया आई, marvel ने अपनी होप्स kang में लगाई, उस पर पुटअप करी और ठीक है परफॉर्मेंस वगैरह सब काफ़ी अच्छी थी, लेकिन ओवरऑल क्वांटम मेनिया फ्लॉप हुई और वो marvel की सबसे मतलब निचले स्तर वाली मूवीज में से एक है। सो kang का जादू क्वांटम मेनिया में कतई नहीं चला और उसके बाद भी marvel ने उसमें और इन्वेस्ट किया, loki में लाया, काफ़ी मतलब काफ़ी अच्छा खासा सेटअप किया। उसकी स्टोरी लाइन को इतना ज़्यादा आगे बढ़ाने के बावजूद भाई marvel जो रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट कर रहा था वो तो डेफिनेटली kang से देखने को नहीं मिला। फॉर एग्जाम्पल आप अगर इसे थैनोस की हाइप से कंपेयर करो तो थैनोस मतलब बहुत आइकॉनिक विलन्स में से आता है। अगर ये पता चल जाए कि थैनोस किसी मूवी में आ रहा है, इवन सोचो कि आज की डेट में इमेजिन करो कि थैनोस की एक सोलो मूवी भी आएगी तो डेफिनेटली उसे लेकर हाइप बहुत ज्यादा रहेगी। बट kang के साथ ऐसा केस बिल्कुल नहीं था, वो marvel की हाइप को बढ़ा पाने में कामयाब नहीं हो पा रहा था। That's a fact. अब हो सकता है आपको kang अच्छा लगता हो, बहुत अच्छा लगता हो, तो बिल्कुल भी मैं जज नहीं कर रहा हूं, मुझे भी अच्छा लगता था, लेकिन ये भी एक फैक्ट है कि थानोस ने जिस तरह से पूरे सागा के लिए एक अपनी हाइप बनाई थी, इवन जब वो स्क्रीन पर नहीं आया था उसके पाँच दस सेकंड का मतलब उसे टीज भी किया जाता था किसी मूवी में, गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी में या ऐसी किसी मूवी में, तो भी भाई हाइप, उस मूवी की हाइप और उसकी नेक्स्ट मूवी की हाइप अपने आप बहुत ज़्यादा बढ़ जाती थी। kang के साथ ये सीन नहीं था। तो ओवरऑल marvel ने kang में बिल्कुल ही अपना यकीन खो दिया था, जिसके चलते वो जोनाथन मेजर्स को कर देता है फायर। तो ये कतई मत समझिएगा कि जोनाथन मेजर्स पर चार्जेस लगे थे इसलिए marvel ने जोनाथन मेजर्स को फायर किया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Marvel wanted to get rid of Kang. और ये जो rdj का रिटर्न हुआ है ये भी कोई अभी अचानक से नहीं हो गया, इस पर भी प्लानिंग काफी पहले से चल रही थी। कब से? loki सीजन टू के आसपास से, जब marvel को ये पता चल गया था कि kang अब marvel को आ, एक हाइप्ड अप वाले लेवल पर नहीं ले जा पाएगा, जो जैसा कि मैंने बताया marvel जो उसे एक्सपेक्ट कर रहा था वो रिजल्ट उसे नहीं मिले। तो marvel सोच रहा था अब उसकी जगह किस विलन को लाए, किस विलन को लाए। अच्छा, नाम तो बहुत सारे आ रहे थे, लेकिन doctor doom का नाम बार बार आ रहा था क्योंकि उसे लाने में काफ़ी ऑलरेडी लेट हो ही चुका है और वो आ, सबसे ज़्यादा आइकॉनिक विलन्स में से एक है भी। हाँ, rdj का जो नाम था वो तब नहीं आया था, rdj का नाम बाद में आया, क्योंकि देखो marvel ने सोचा कि अब हम kang की जगह जब एक नए विलन को लाएंगे, नए सुपर विलन को लाएंगे, तो उसके नएपन की वजह से, एक फ्रेश आउटलुक की वजह से हो सकता है ये चीज़ फैंस को और ज़्यादा एक्साइटेड कर दे। और प्लस marvel ने यहाँ पर कोई रिस्क नहीं लिया, वो doctor doom को तो लाया ही, प्लस वो हंड्रेड परसेंट हिट हो जाए इसके लिए marvel ने rdj को भी, मतलब rdj को भी वो वापस ले आया doctor doom के रोल में, यानी यहाँ पर कोई रिस्क नहीं रहा। Doom plus RDJ is equal to a lot of hype, a lot of money. और ये चीज़ हमें डेडपूल एंड वुल्वरीन में देखने को मिली भी भाई। डेडपूल एंड वुल्वरीन को अगर आप स्टोरी वाइज अगर देखते हो ऑनेस्टली, तो भाई वन बिलियन प्लस डॉलर की स्टोरी तो उसमें नहीं थी। हाँ, स्टार कास्ट, बेहतरीन कैमियोज, बेहतरीन रिटर्न्स के चलते वो one billion dollar plus cross कर पाई। और आप खुद सोचकर देखो, मान लो आप इमेजिन करो rdj का रिटर्न अनाउंस ना हुआ होता, जैसी स्टोरी लाइन kang के साथ चल रही थी वैसी चल रही होती, तो क्या डेडपूल एंड वुल्वरीन के लिए आप, हम और बाकी सारे फैंस इतने ज़्यादा एक्साइटेड होते? और क्या ये मूवी वन बिलियन प्लस डॉलर्स की कमाई कर पाती? मुझे ऐसा नहीं लगता। तो डेफिनेटली rdj के रिटर्न के अनाउंसमेंट ने ही बाकी सारे, मतलब पूरे marvel को अफेक्ट कर दिया है और बहुत ज़्यादा हाइप अभी से बढ़ा दिया। अभी जबकि सिर्फ रिटर्न अनाउंस हुआ है, अभी कुछ भी ऐसा उनका लाइक सेट से इमेज या ऐसा कुछ भी लीक होकर नहीं आया है। तो इसका मतलब सीधा सा ये हुआ गाइस कि marvel का ये जो rdj को लाने का एक तीर उसने चलाया था वो बिल्कुल ठीक निशाने पर बैठा है। और इसी वजह से गाइस marvel ने एक तरह से मुर्दे में जान डाल दी अपने जो एक फेलियर वाले फेज में था वो, उससे वो बाहर आ गया सिर्फ और सिर्फ rdj को वापस लाकर, और उसके बाद डेडपूल एंड वुल्वरीन जैसी एक मेजर मूवी देकर। और अभी रिसेंटली तो भाई काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, काफ़ी सारी कॉमिक एक्यूरेसी दे रहा है, नल भी आ चुका है। तो बेसिकली वो फैंस की सुन रहा है कि फैंस एग्जैक्टली चाहते क्या है। अब देखो kang की बात करें तो kang कॉमिक्स में था, बहुत मेजर विलन था kang के, लेकिन ये जो फेलियर हुआ, kang का फेलियर हुआ, इसके इसके पीछे एक वजह और थी, वो ये थी कि बहुत बड़ा एक फैन बेस था जो kang को भाई जानता ही नहीं था, kang के बैकग्राउंड से परिचित ही नहीं था। कैसे? देखो बहुत सारे तो ऐसे फैंस होते हैं, हार्डकोर फैंस होते हैं, कॉमिक्स वगैरह सब पढ़ते हैं, सारे एनिमेटेड शोज देखते हैं, लेकिन बहुत से कैजुअल फैंस होते हैं। अब कैजुअल फैंस सीधे मूवी देखने जाते हैं, उन्हें लाइक उन्होंने कॉमिक बुक वगैरह नहीं पढ़ी होती, वो सीधे मूवी मूवी देखने जाते हैं और मजे लेते हैं। तो ऐसे फैंस, इन्हें kang के बैकग्राउंड के बारे में कुछ नहीं पता था। kang सिर्फ कॉमिक्स में आया था और इक्के दुक्के एनिमेटेड शोज में आया था, like Earth's Mightiest Heroes, Avengers. उसमें मैंने बहुत ध्यान से देखा था marvel ने उसमें बहुत तगड़े से, बहुत अच्छे से kang को सेटअप किया था और एक बहुत इंटरेस्टिंग वे में उसे रिप्रेजेंट किया था उस शो में। वो जो ऑरा kang का उस एनिमेटेड शो में था वो भाई मूवी में तो देखने को कतई नहीं मिला। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जोनाथन मेजर्स की गलती है इसमें, काफ़ी हद तक गलती स्टोरी लाइन की भी होती है कि भाई कितना भी अच्छा से अच्छा एक्टर लिया, अब एंटमैन थ्री को देख लो, उसमें भी rdj थे, लेकिन लोग उसे एक तरह से उतना अच्छा नहीं मानते हैं। तो ओवरऑल काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, तो लेकिन जो इफेक्ट पड़ा वो अल्टीमेटली जोनाथन मेजर्स पर ही पड़ा, उन्हें ही भुगतना पड़ा। और उन्होंने कहा भी था कि उन्हें बहुत ज़्यादा ख़राब लगा है, लेकिन अगेन वो देखते हैं कि doctor doom जो है आ, क्या कमाल करते हैं। लेकिन उन्होंने एक चीज़ और बोली थी और ये चीज़ आगे कनेक्ट करेगी। उन्होंने कहा था कि if Marvel कभी उनसे उन्हें फिर से doctor Doom सॉरी उन्हें kang के रोल में वापस लाना चाहेगा तो वो डेफिनेटली इसके लिए तैयार है। उन्होंने पहले से ही हाँ करके रखी हुई है और अब वापस से वो मूवीज़ वगैरह करने भी लगे हैं। तो यहाँ पर marvel ने जिस तरह से kang में इन्वेस्ट किया और उसकी स्टोरी लाइन काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ा दी है, तो उसे वो ऐसे ही नहीं छोड़ सकता। मतलब kang की स्टोरी लाइन जो चल रही थी उसे कहीं तो रैप अप तो करना होगा ना, दिखाना तो पड़ेगा कि भाई kang की स्टोरी लाइन यहाँ से खत्म हो गई। तो मे भी ऐसा हो सकता है Avengers Doomsday में कि rdj का डूम वो kang को खत्म करते हुए दिखाया जाए या फिर पूरे के पूरे काउंसिल ऑफ कैंग्स को मारते हुए ही दिखाया जाए और kang की टेक्नोलॉजी को हड़प ले। अब ये आप सोचोगे कि यहाँ पर तो फिर एक तरह से kang का रिटर्न हो जाएगा, तो रिटर्न नहीं होगा, technically it's not a return. यहाँ पर marvel हमें एनिमेट करके या फिर लाइक बैक एंगल शॉट से पीछे से दिखा सकता है कि rdj का डूम kang को मार रहा है, शक्ल नहीं दिखाएगा, सिंपल। तो यहाँ पर आ, मतलब इस तरह से kang की जो स्टोरी लाइन है वो रैप अप हो जाएगी, वो फिनिश हो जाएगी और rdj का सेटअप भी हो जाएगा। तो इससे फैंस में कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि भाई kang का क्या हुआ, उसकी स्टोरी लाइन का क्या हुआ, काउंसिल ऑफ कैंग्स का क्या हुआ, और जितना रायता फैला था क्वांटम मेनिया से लेकर loki में वो सब कहाँ गया, वो रायता उस पर rdj का doctor doom पूरा अच्छे से मतलब पोछा लगा देगा और kang को मारकर या फिर लाइक काउंसिल ऑफ कैंग्स को मारकर rdj बन जाएंगे marvel के बिग डैडी। अब देखो rdj के रिटर्न को लेकर रिस्क भी था कि फैंस कैसा रिएक्ट करेंगे, बट marvel भी काफी हद तक अपने फैंस को जानता है और rdj का रिटर्न marvel की ये मूव फुल ऑन हिट हो भी चुकी है। भले ही आपको उनका रिटर्न अच्छा लगा हो या ना लगा हो, देखो सारे फैंस को, ऑलमोस्ट सारे फैंस को अच्छा लगा है, लेकिन मान लो बहुत से फैंस ऐसे भी हैं जो इस इनके रिटर्न से खुश नहीं है, kang को हटाने के बाद इनके रिटर्न से, rdj के रिटर्न से खुश नहीं है, बहुत गुस्सा है। लेकिन भाई गुस्सा है तो भी marvel की ये चाल काम कर गई, क्योंकि गुस्सा है तो भी बात तो कर रहे हैं ना, एक्साइटेड तो है, रिएक्शन तो दे रहे हैं। पहले तो फैंस एकदम न्यूट्रल थे, कौन हीरो है कोई मतलब नहीं, कौन विलेन है कोई मतलब नहीं, कौन सी marvel movie कब आई कब गई कोई मतलब नहीं, भाई न्यूट्रल थे, रिएक्ट ही नहीं कर रहे थे। अब खुश है नहीं खुश है या मिड में है दोनों के, कम से कम रिएक्ट तो कर रहे हैं। It is something like, कहते नहीं है कि बदनाम हुए तो क्या हुआ, नाम तो होगा ही, ऐसे करके कुछ, मतलब एटलीस्ट नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, रिएक्शंस तो आ रहे हैं। बहुत से फैंस तो केवल गुस्से गुस्से में rdj की परफॉर्मेंस देखने के लिए, rdj को doctor doom के तौर पर गुस्से में देखने के लिए doomsday और secret wars देखने जाएंगे। यानी ये जो चीज़ है marvel fans को अब वापस से थिएटर तक लेकर आएगी। kang के फेज में ऐसा नहीं था, परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त थी, लेकिन पता नहीं क्या मिसिंग था यार। मतलब उसका एक ऑरा जो होता है, मतलब थैनोस का जो ऑरा था, आइकॉनिक लाइंस बोलना, बॉडी लैंग्वेज वगैरह kang में नहीं था यार। मतलब जोनाथन मेजर्स के kang में नहीं था। थी परफॉर्मेंस अच्छी बट यार उस लेवल की सच में नहीं थी जैसी होनी चाहिए थी। तो ऐसे समझो जैसे उर्फी जावेद है ना, सो कॉल्ड एक्ट्रेस
Oh, yeah.
जो नंगी होकर फेम कमा रही है, तो मतलब उसे फेम से मतलब है, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, उसकी बेइज्जती, लोग उसे गाली देते हैं, लेकिन गाली देने में भी उसका नाम तो लेते ना, उसके लिए बस वही काफ़ी है, उसको वही पब्लिसिटी चाहिए। तो कहने का मतलब एक्ट, सॉरी रिएक्शन पॉजिटिव हो या नेगेटिव, रिएक्शन हुआ, rdj के रिटर्न से रिएक्शन हुआ। मैं कोई कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, मैं सिचुए-, सिचुएशन को बस एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो कुछ अलग मत समझ लेना। तो उनके आने से डेफिनेटली फैंस या तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हुए या कुछ फैंस गुस्सा भी हुए, लेकिन रिएक्शन आया। तो marvel की ये जो मूव थी ये डेफिनेटली काम कर गई और इसी ने डेडपूल एंड वुल्वरीन को और ज़्यादा सक्सेसफुल बना दिया। और ये अपकमिंग marvel की जितनी भी मूवीज़ है, जितने भी शोज हैं ए टू जेड, सब पर बहुत ज़्यादा असर डालेगा। secret wars तक लिटरली सब ऑलमोस्ट सब कुछ समझो marvel का हिट ही हिट है। अगर बहुत ही ज़्यादा कुछ, आ, टट्टीपना दिखा दिया तो बात अलग है, लाइक आयरन हार्ट वगैरह, बाकी जितने भी शोज मूवीज आएंगी सब हिट है भाई। जैसा मैंने बताया था kang को ज़्यादातर लोग, मतलब जो कैजुअल फैंस है उसका बैकग्राउंड वगैरह इतना नहीं जानते थे, थैनोस को सब जानते थे। और doctor doom की बात करें तो इसे तो मतलब कैजुअल से लेकर हार्ड कोर फैंस सब जानते हैं भाई, क्योंकि इस पर ऑलरेडी मतलब कॉमिक्स वगैरह में तो ये बहुत नेक्स्ट लेवल था ही, बहुत बहुत बड़ा कैरेक्टर था ये kang से। It's, sorry he is not a villain, वो विलन नहीं है, वो विलन भी है, हीरो भी रहा है, एंटाई हीरो भी रहा है, एंटाई विलन भी रहा है। He is too much complicated, जैसा कि rdj ने कॉमिक कॉन में खुद बोला था, he likes to play complicated characters. तो सच में भाई doctor doom बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। और doctor doom मूवीज़ भी उस पर तीन मूवीज़ बन चुकी हैं, पहले की तो फैंटास्टिक फोर और बाद में फैंटास्टिक फोर रीबूट, तीनों में doctor doom था। तो भाई कैजुअल फैन हो या हार्डकोर फैन हो, doctor doom को सब जानते हैं, सब के सब जानते हैं, उसके बैकग्राउंड से थोड़ा बहुत परिचित हैं। और ये चीज kang के साथ नहीं थी, तो kang के फेलियर के पीछे एक ये भी वजह रही है। और एक और र्यूमर सुनने में ये आई थी कि rdj ने marvel के सामने अपने रिटर्न को लेकर ये शर्त रखी थी कि वो वापस तभी आएंगे जब, अ, doomsday और secret wars को और कोई डायरेक्टर नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ रूसो ब्रदर्स डायरेक्ट करेंगे। और क्योंकि भाई हमें, आपको और rdj सबको रूसो ब्रदर्स पर भरोसा है, इनका काम हम इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम में देख चुके हैं कैसे इन्होंने मूवीज को मतलब परफेक्टली बैलेंस किया। इतने सारे कैरेक्टर्स होते हुए इतनी सारी स्टोरी लाइंस इधर से आई उधर से आई, सब आके आपस में जुड़ गई, कोलैप्स कर गई और फाइनली एक मास्टरपीस हमें मिला। ये चीज़ कोई और डायरेक्टर मतलब अब कह नहीं सकते, बट ये चीज़ किसी और के बस की बात थी नहीं शायद। सो इसीलिए marvel भी rdj के साथ रूसो ब्रदर्स को भी वापस ले आया और अगेन उनका ये करिश्मा, उनका ये कमाल doomsday और secret wars में देखने को डेफिनेटली मिलेगा, जहां पर चीज़ें बहुत एक हाई लेवल पर होंगी, बहुत सारे बंदे होंगे, लेकिन सब कुछ एकदम परफेक्ट बैलेंस के साथ होगा। सो गाइस, आपके हिसाब से marvel को kang के साथ ही कंटिन्यू करना चाहिए था या फिर rdj का जो रिटर्न है दिस वन इज बेटर, आपके अकॉर्डिंग क्या सही है क्या गलत है, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताओ। मतलब मुझे देखना है, जानना है क्या चलता है फैंस के दिमाग में। और इस वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो उसे अभी लाइक करके चैनल कर लीजिए, सब नोटिफिकेशन कॉल पर डालना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स आपसे कभी भी मिस ना हो। सो गाइस बी सेफ, अपना ख्याल रखिए आप। Kang may return for a very short period of time. Be safe, अपना ख्याल रखिए आप। मेरा नाम है हिमांशु एंड एज ऑलवेज मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। बाय।